तो भी रिसेंट टाइम के अंदर ही PWI की मेंस की टॉप 500 की लिस्ट आई थी एंड अब आई है टॉप 500 विमेंस की, जिसके अंदर टॉप किया है विमेंस चैम्पियन Rhea ripley ने। जी हाँ, करंट वर्ल्ड हैवीवेट चैम्पियन जो कि विमेंस वर्ल्ड चैम्पियन है Rhea ripley, इन्होंने इस पर टॉप किया है एंड No.1 पर यहाँ पर नाम है Rhea ripley का। एंड टॉप 10 में सिर्फ दो WWE रेसलर्स हैं, थर्ड पर Bianca Belair and No.1 पर है Rhea ripley. तो ये फ़िलहाल जो है बहुत बड़ी अचीवमेंट है Rhea ripley के लिए, तो कॉन्ग्रेचुलेशंस Rhea ripley को। बाकी यहाँ पर इस बार इस डेकेड के अंदर ऐसा पहली बार हुआ है कि कोई भी फोर हॉर, फोर हॉर्स वुमेन की जो चारों मेंबर्स है वो एक भी टॉप 10 में नहीं है, ना Charlotte Flair, साशा बैंक्स, ना बेकी लिंच और ना ही बेली। तो यहाँ पर ये पहली बार चीज़ हुई है और बेकी लिंच भी जो कुछ है ट्वेंटी नाइन्थ नंबर पर है एंड Charlotte Flair कुछ 21 नंबर पर है। तो ये फ़िलहाल देख सकते हो कि यहाँ पर कुछ इस तरीके से जो है Rhea ripley ने सभी को पीछे छोड़कर पहले नंबर पर जो है अपना स्पॉट बनाया है। तो ये फ़िलहाल कुछ चीज़ें हैं और जो है इन्होंने टॉप किया है वुमेंस के 500 के लिस्ट के ऊपर। तो इसके ऊपर आपका क्या रिएक्शन है बताना कमेंट सेक्शन के अंदर। एंड Rhea ripley ने इस पर भी अपना रिएक्शन दिया एंड उन्होंने कहा मामी ऑलवेज ऑन टॉप। तो ये फ़िलहाल कुछ Rhea ripley का रिएक्शन है। बाकी वेल हम बढ़ते हैं नेक्स्ट अपडेट की तरफ जो कि जुड़ी है इस बार अपने Sting के बारे में। जी हाँ, Sting ने आज AEW में अपनी रिटायरमेंट अनाउंस कर दी। उन्होंने कहा अगले साल 2024 के AEW के रेवोल्यूशन पेपर व्यू में वो अपना आखिरी मैच देंगे एंड वो उनका रियली में आखिरी मैच होगा, इसके बाद वो रेसल नहीं करेंगे एंड उनका रिटायरमेंट, रिटायरमेंट मैच होने वाला है। ये बहुत बहुत बड़ी जो Sting ने अनाउंसमेंट करी है एंड डेफिनेटली काफ़ी Sting कमाल के रेसलर है, मेरे फेवरेट रेसलर है Sting. एंड WWE में उन्होंने थोड़े ही साल दिए लेकिन जो भी दिए काफ़ी कमाल के दिए एंड रॉलिंस के साथ काफ़ी तगड़े फ्यूड दिए, ट्रिपल एच के साथ तगड़ा रेसलमेनिया का मैच भी दिया। तो ओवरऑल AEW में भी काफ़ी एज होने के बाद भी वो जो है काफ़ी कमाल की wrestling करते हैं, same like Edge and Rey Mysterio. तो काफ़ी कमाल की उन्होंने जो है, अ, चीज़ें करी एंड उन्होंने 4 डेकेड्स पूरे प्रो wrestling को दिए हैं एंड अलग-अलग जो है उन्होंने प्रमोशंस में काम किया है। तो काफ़ी, अ, कमाल की उन्होंने wrestling भी करी है एंड वो अगले साल रिटायर होने वाले हैं एंड ये ऑफिशियल है। वेल, आखिर में बात करते हैं हम लोग Charlotte Flair के बारे में। एंड क्या Charlotte Flair जो है 15 टाइम वर्ल्ड चैम्पियन बहुत जल्दी बनने वाली है, तो अभी इसके बारे में अपडेट है एंड कुछ सोर्सेस ने ये फ़िलहाल बातें कही हैं कि Bianca Belair versus Charlotte Flair versus Iyo Sky ये मैच हमें दिखा दे सकता है आने वाले टाइम टाइम में विमेंस चैम्पियनशिप के लिए। बताया जा रहा है कि ये ट्रिपल Thread मैच हमें दिखाई दे सकता है एंड यहाँ पर जो है बियांका बेलेर रिटर्न के लिए रेडी है एंड उनका शायद अगले smackdown में भी कमबैक हो सकता है। तो बताया जा रहा है कि ये ट्रिपल Thread मैच होने के चांसेस हैं एंड मे भी जो है इयो स्काई के ऊपर जो है टर्न हो सकती है बियांका बेलर, तो ये बताया जा रहा है शायद हील टर्न भी वो यहाँ पर कर सकती है या फिर वो आए ही as a heel character. And बताया जा रहा है कि ये triple threat match W W plan कर सकती है। एंड वैसे भी नेक्स्ट WWE का सऊदी अरेबिया का शो है तो यहाँ पर WWE कर सकती है ये चीज़ें। एंड बात आती है Charlotte Flair के 15 टाइम वुमेन्स चैम्पियन बनने के बारे में, तो अभी फ़िलहाल जो है इसके बारे में बताया जा रहा है कि शायद Charlotte Flair यहाँ पर जो है for 15 time women's champion बन सकती है। एंड Charlotte Flair में भी इस वाले मैच के अंदर शायद न्यू वुमेंस चैम्पियन भी बन सकती है एंड Charlotte Flair women's championship को जीत सकती है, ऐसा फ़िलहाल कुछ कहा गया है। एंड इससे WWE जो है इयो स्काई एंड बेली के बीच जो है उनको अभी फ़िलहाल स्प्लिट भी करना है तो ये भी चीज़ कर सकती है। एंड WWE फ़िलहाल ये एंगल भी प्लान कर सकती है। तो आने वाले टाइम में हमें शायद Charlotte Flair जो है फिर एक बार चैंपियन बनते हुए दिखा दे सकती है। वेल इसके ऊपर आपका रिएक्शन क्या है कमेंट में बताना ज़रूर। एंड फिलहाल आज की वाली वीडियो बस इतनी सी थी एंड मैं मिलता हूँ नेक्स्ट वीडियो के अंदर।